लो जी आम खालो, पकच्चे थोड़े खाऊ वे, मैं इनकी रेसिपी बना के आपको खिलाती हूँ, फिर आप बताना आपको कैसी लगी, ये मैंने एक कटोरी कच्च आम लिया है, काट के ले लिया है, इसे मैं इसे बगोने में डाल लूगी, और इसमें डाल दूगी दो कटो के लिए रख देंगे, और आपको इस भी आम ले सकते हैं, मतलब दस हैरी ये लंगडे वंगडे जो भी आते हैं, बस एक कच्चाम होना चाहिए, एक इंची अद्रक का टुड़ा मैंने छील के काट लिया है, इसे भी मैं इसमें डाल दूँगी, ये बोईल कर रही हूँ मै इसमें, तब इसमें मैंने अद्रक भी डाल दिया है, और ये हैं 8-10 काली मिर्च के दाने, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी, और इसको ढख के, अच्छे से हम उबाल लेंगे, जब तक आम भी बिल्कुल सोफ्ट नहीं हो जाती, गल नहीं जाती मतलब, तो ये देखो, पो आए सो रही हैं हम के, देखो, देखने कितने अराम से कट पा रही हैं, तो ये इसी तरह हमें करना है, और अब इसे थोड़ा सा थंडा होने देंगे, थंडा होने के बाद इसे हम, और साइड में हमें सबजी भी बना रही थी हम की, तो ये थंडा हो गया है, थोड़ा सा क्य और इसे में इसका बिलकुल बारीक पेस्ट बनाना है और यह हम बना रहे हैं आम का पन्ना कच्छी आम सही बनता है इसे पीने से लू का असर नहीं होता है आपकी बोड़ी पर अगर आपको लू और यह एक चम्माश सोप में पानी में भीगो दी थी थी थोड़ी देर पहले इसे भी हम इसमें डाले सोप की तासीर भी ठंडी होती है आप गर्मियों में सोप का सरवत या किसी भी सरवत में सोप का पानी मिला के पिए तो वह त अच्छा होता है तो देखो एक जो आम उबाला था वो और एक चम्माश सोप भीगो थी वो अब इसमें हम चिन्नी डाल अब यह अच्छे से बारीक पेस्ट बन गया इसका चिननी भी घुल गया इसमें अच्छे से तो अब मैं इसमें यह च्छननी में निकालना है इसको ताकि जो आम के थोड़े बहुत रेसे हो वह चलनी में रह जाएं उपर और बिल्कुल जो उसका पेस्ट पेस्ट है वह अब देखो यह थोड़े से हरे दनी उसके पोदीने के पत्ते लिए में जरा सा पानी डाल के इसमें अच्छे से एक बार चला लूंगी यह मतब चटनी नहीं बनाएं तो तूट से जाएं जो पेस्ट चान कर रखाना इसको में इसमें डाल देंगे ताकि कभी कई मुह में पोदीने का पत्ता आएगा तो उसका टेस्ट हमें अच्छा लगेगा इसमें मैंने डाल लिया है और इसमें मैं डाल लूंगी दो चमच काला नमक और यह मैं डाल रही हूं इसमें एक चमज भुना हुआ जीरा मैंने भून के डबी में रख रखा है और इसा अच्छे से मिला लूँगे और आपको कितना गाडा पीना या कितना पतला पीना वो आपकी खुद की मर्जी है अगर यह मुझे बहुत गाडा लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और मिलाओंगी और आप इसको बिल्कुल थंडा थंडा सर्व करें बना के फ्रीज में रख लें जब भी कोई आ बने सकते हैं और इसे इसमें थोड़ा सा बार्प भी डाल देती हूं ताकि जल्दी ठंडा हो जाए क्योंकि कोई चीज बनती है न तो पटा पटा उसको की देखो कैसी बनी है खाके देखने की इच्छे तो इसलिए मैं इसमें बार्प डाल जाल जाएगा और एक कटोर या थोड़ा सा बर्प डाल लिया उसमें पन्ना डाल दूंगी मैं और आप मैं डाल रही हूं तो इसका थिकनस देख सकते हैं कैसी है इससे पतला भी आप कर सकते हैं इससे और यह काफी टेस्टी लग रहा था पीने के बाद थोड़ा सा पोदेनी की पत्ती सा आप इसको सजा लें और ठंडा ठंडा पी हैं और बताएं कैसा लगा आपको आम का पन्ना एक छोटी सी रैसेपी आपके लिए है बनाते रहिए अब पी के बताते हैं आपको कैसा बनाया आम का पन्ना लो जी पी जिए आम का पन्ना और ये बहुत टेस्टी बना है अभी मैं पी के बताती हूं आपको अमेजिंग